वैश्विक समस्या, अगर मैं बोलूं वैश्विक समस्या आ, किसको कहें, विश्व की सबसे बड़ी बड़ी समस्या, nuclear radiation, chemical radiation, air pollution, water pollution, soil pollution, depression मतलब मानसिक बीमारी, प्रकृति पर्यावरण में जो हम दूषित कर रहे हैं वो एक समस्या है, कृषि खेती में प्रोडक्टिविटी नहीं आ रही है, खेती में न्यूट्रिएंट्स नहीं है तो माल न्यूट्रिशन की समस्या फूड में, तो फूड सिक्योरिटी भी, ठीक है। आ, तो मानसिक और कृषि और पर्यावरण, मतलब विश्व की समस्याओं में ये बहुत बड़ी समस्या है। और इसको अगर एक ही चीज समाधान उसको कर रही है तो ये बहुत अचंभित करने वाली है कि एक चीज, वो क्या टेक्नोलॉजी है, वो क्या अग्निहोत्र है जिससे ये तीनों का समाधान हो रहा है। और समाधान हो रहा है, इस पे रिसर्च हुई, 35-40 साल का रिसर्च हुआ, इस पे सिर्फ क्लेम नहीं किया गया, ठीक है, कि आ, नहीं करिए आपको लाभ होगा, नहीं, इसके डेटा पॉइंट्स रिकॉर्ड किए गए। और ये जो आप देख रहे हैं I S S N two four five four one triple one seven, ये प्रिंट वर्जन में पेपर पब्लिश किया हुआ, अल्रिच बर्क, ये जर्मनी के हैं, जिनसे मैं रेगुलर संपर्क में रहता हूं कि उनकी क्या रिसर्च चल रही है। भारत में वैसा इकोसिस्टम नहीं बन पाता क्योंकि संस्कृत को यहाँ प्रमोट ही नहीं होने देते, स्यूडो साइंस कह के, तो यहाँ पर आपको आ, उतना जोर शोर से नहीं दिखाई दे रहा आ, इसका आ, जो लाभ है और रिसर्च वर्क है। आ, विदेशों में एक न्यूट्रल माइंडसेट के साथ कि नहीं पहले चेक करते हैं पाखंड है कि क्या है, इसको बाद में देखेंगे, देखते हैं अगर रिजल्ट आ रहा है, टेंजिबल बेनिफिट्स है, तो we should find the reasons behind it, ठीक है। तो ये पेपर आपको ऑलरेडी अवेलेबल है नेट पे, आपको ये दिख जाएगा। तो जो हमारा फार्मर था वो कर्नाटक वाला है, उन्होंने कहा कि मेरे फार्म का जो बनाना है वो जो ब्लैक सिगाटोका मतलब फंगस इन्फेक्शन है, फंगल इन्फेक्शन है, उस डिजीज से परेशान था। हमारे चारों तरफ के जो बनाना फार्मर्स थे उनकी हालत खराब थी, पौधे मर रहे थे, मेरे फार्म का जो पौधा है वो अच्छी हालत में था, ठीक है, उतना मतलब एकदम स्वस्थ नहीं था, लेकिन कंपेयर टू बाकी फार्मर्स इतना अच्छा था कि लोगों की भीड़ होने लगी कि क्या डाला है अपने अपने फार्म पे कि इतना अच्छा रिजल्ट है। तो एक तो उनको नींद आई अपने 11 घंटे की, और उसके बाद उन्होंने देखा आ, कि फंगल इन्फेक्शन को ये बहुत हद तक क्योर करने में समर्थ है। जो भी नेचुरल फार्मिंग, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं, वो उन्होंने न्यूट्रिएंट्स की समस्या दूर कर ली है, मल्चिंग का प्रयोग करके वीडिंग की समस्या दूर की है। समहाउ अगर पीएच खराब है मिट्टी की, जो हम कहते हैं एक सॉइल जो है कितना एसिडिक है, कितना बेसिक है, क्षारीय है, कितना अम्लीय है, उस बेसिस पर फंगल इन्फेक्शन होने की संभावना होती है। तो पूरे भारत में ये समस्या अभी तक ठीक नहीं हुई है, खास करके हमारे झारखंड राज्य में। यहाँ पर नेचुरल फार्मिंग में ये एक बहुत बड़ी समस्या है।
मस्क मेलन करो आप वाटरमेलन करो तो उसमें जो है फंगल इन्फेक्शन आ जाता है। तो अग्निहोत्र का रेगुलर प्रयोग अपने खेत में और फिर उसके राख का, उसका जो छाए है है ना, उसका ऐश है, उसको खेत में रेगुलर स्प्रिंकलिंग करने से बहुत ज्यादा लाभ होता है। अब ये जो है आपका साउथ अमेरिका में मतलब लार्ज स्केल पे किया गया, ठीक है। तो अग्निहोत्र की वहां भी सोसाइटी है साउथ अमेरिका में, जो आ, इस प्लांटेशन को, जो बनाना प्लांटेशन है, उसकी समस्याओं से जूझ रहे थे। अब ये कहा जाता है कि जो पैथोजेंस है उसकी संख्या ये कम करता है, तो इसको कैसे प्रूफ किया जाए, किससे कैसे वैलिडेट किया जाए, तो ये आपको यहाँ पर डिश दिख रहा है। ये जो स्कूल में भी केमिकल लैब में, केमिस्ट्री लैब में जो एक्सपेरिमेंट करते हैं तो वो इस डिशेस को जानते हैं और मेथोडोलॉजी को जानते हैं। तो यहाँ पर काउंट आप देखो लेफ्ट साइड में बहुत ज़्यादा है और अग्निहोत्र के कुछ प्रयोग के बाद जो है उसका इफेक्ट आप देखो कि नंबर ऑफ जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया लोड है, वो कम हो गया। अग्निहोत्र ने अग्निहोत्र ने ऑलमोस्ट एक मूवमेंट पूरे विश्व में उसको आ, चला दिया और चौदह सौ पंद्रह सौ एकड़ के फार्म जो है वो बहुत ऑब्वियस हैं, कोई रेयर नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में हो या साउथ अमेरिका में हो। तो वहाँ पर चार अग्निहोत्र को अपने पूरे फार्म के चारों साइड में उसको सुबह और शाम वो रेगुलर करते हैं, ठीक है। एंड 20 साल से कर रहे हैं, 25 साल से कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि कह रहे हैं कि ये हमारा जो पेस्ट मैनेजमेंट का जो समस्या था, पैथोजेंस को मैनेज करने का जो समस्या था, डिजीज को जो समस्या था मैनेज करने का, वो सब कुछ बदल रहा है। पीएच बदल रहा है हमारे मिट्टी का, वाटर का पीएच बदल रहा है और हम आ, अपने फार्म पे बहुत ज्यादा रहना रहना चाहते हैं। तो ये जो व्यक्ति हैं, महानुभाव हैं, वसंत प्रजान परांजपे जी, उन्होंने ही इस अग्निहोत्र को आ, और पूरे विश्व में, मतलब भारत से वो बाहर ले गए। और फिर अल्रिच डर्क जैसे व्यक्ति जो जर्मनी में हैं, उन्होंने अपने रिसर्च और फंडिंग से जो है पूरा इस पर डेप्थ में वैलिडेट किया कि ये सही में काम करता है या नहीं करता है। तो यहाँ पर जो मंत्र हैं वो दो प्रकार के मंत्र हैं, एक एकदम सूर्योदय और दूसरा एकदम सूर्यास्त, जो एग्जैक्ट समय है। जैसे गूगल में हम देखते हैं कि आज का सूर्योदय का टाइम क्या है, और क्योंकि ये ज्योग्राफिकल लोकेशन पे डिपेंड करेगा आप कहाँ पर हैं, पूरे विश्व के लिए वो एक टाइम हो नहीं सकता, तो आपके लिए लोकल टाइमलाइन, टाइम जोन आपको देखना जरूरी होता है। तो ऐसे बहुत सारे ऐप भी अवेलेबल हैं जो टाइम को बताते हैं। वैसे आपको आपके फोन में भी वो नोटिफिकेशन आता है कि आज का जो सनराइज है और सनसेट है इसी टाइम पे होता है। तो एग्जैक्टली सूर्योदय के समय, सूर्योदय के जस्ट जो होने वाला है उस समय ये जो पहला मंत्र है, सूर्याय स्वाहा, सूर्याय इदम नमम, प्रजापतये स्वाहा, प्रजापतये इदम नमम, ठीक है। और दूसरा जो मंत्र है जो संध्या के समय हो रहा है, सूर्यास्त के समय, अग्नये स्वाहा, अग्नये इदम नमम, प्रजापतये स्वाहा, प्रजापतये इदम नमम, ठीक है। तो बस ये जो दो मंत्र है इसी में जो है आपकी अग्निहोत्र की जो विधि है वो हो जाती है, जिसमें अक्षत, जब स्वाहा आप कह रहे हैं तो जो चावल है अखंड चावल है, टूटा हुआ चावल नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्राकृतिक विधि से उगाया हुआ चावल है, सात्विक रूप से उगाया हुआ चावल है। उसी प्रकार घी का प्रयोग इसमें किया जाता है।